दोस्तो चिंटू और मिंटू एक जंगल में आते हैं और वो दोनो एक मेढक को देखते हैं जिसके बाद चिंटू एक पटाके को जलाकर उस मेढक के नीचे रख देता है जिससे वो मेढक बलास्ट हो जाता है वहाँ पर फिर से एक दूसरा मेढक आ जाता है चिंटू उसके नीचे भी पटाका जलाकर उसे भी बलाश्ट कर देता है जिसके बाद वहाँ पर एक रानी मेडग आती है चिंटू उसका भी काम तमाम करने के लिए जाता है लेकिन वो रानी मेडग चिंटू को रोक कर अपना ताज दिखाती है और चिंटू को किस करने के लिए कहती है जिस तो चिंटू छोटे वाले पटाकों को फेक कर बड़े वाले पटाकी को उस लड़की के पीछे लगा कर फोड़ देता है